कुलदीप जी, आप तो शुरुआत मुझे लगता है कि आम आदमी पार्टी से ही करना चाहिए, क्योंकि एक तरफ सीट शयरिंग को लेकर आप लोगों की बड़ी तैयारी है, वहीं दूसरी तरफ भगवंत मान कहानी सुनाते हैं लोगों को और बोलते हैं एक थी कांग्रेस, मां अपने बच्चों को सुना सकती है दुनिया की सबसे छोटी कहानी। तो आम आदमी पार्टी के पंजाब के मुख्यमंत्री पर पवन खेड़ा, जो कि कांग्रेस पार्टी के बड़े नेता हैं, वो रिप्लाई करते हैं, रीट्वीट करते हैं और वो बोलते हैं कि आपके और मोदी जी के विचार कितने मिलते जुलते हैं, दोनों का सपना कांग्रेस मुक्त भारत का है, दोनों मुंह की खाएंगे। वैसे एक भोजपुरी पिक्चर का नाम है एक था जोकर, आपने देखी तो होगी। अगर इस तरह की बदजुबानी आपके भीतर ही जारी रहेगी तो क्या बीजेपी से आप लड़ाई लड़ पाएंगे 2024 की?
देखिए चित्रा जी, सब
कैसे होगी सीट शयरिंग के फॉर्मूले को लेकर पार्टियां कैसे बढ़ेंगी आगे?
चित्रा जी, सबका इंडिया गठबंधन का सबका एक ही विजन है कि इस देश को बेरोजगारी से, महंगाई के उससे बाहर निकालना है, सबको इस देश के संविधान को बचाना है, इस देश के लोकतंत्र को बचाना है और सब इंडिया गठबंधन से आज देश भर के लोगों की उम्मीदें जुड़ी हुई हैं और निश्चित रूप से आम आदमी पार्टी उस इंडिया गठबंधन का हिस्सा है और हम सब मिलकर उसमें आगे बढ़ रहे हैं उस गठबंधन के अंदर। और 2024 के जो परिणाम होंगे वो आपको बहुत अलग देखने के लिए मिलेंगे, क्योंकि आज ये देश जो है बेरोजगारी और महंगाई के मुद्दे से छुटकारा चाहता है और छुटकारा अगर कोई दिलाएगा तो वो इंडिया गठबंधन दिलाएगा।
हाँ।
आज इस प्रकार से सरकारी एजेंसियों का दुरुपयोग किया जा रहा है, सरकारों वहां के नेताओं को, विपक्ष के नेताओं को गला दबाया जा रहा है। देश के पार्लियामेंट से, संसद से एक साथ ऐतिहासिक तौर पे कभी आज तक ऐसा नहीं हुआ 145 से ज्यादा सांसदों को सस्पेंड कर दिया जाता है।
हम्म।
तो ये देश सब देख रहा है। तो ये लड़ाइयां, ये बहुत लंबी लड़ाई है भारतीय जनता पार्टी को
हाँ। मैंने सवाल क्या पूछा आपसे, आपके इस लंबी लड़ाई के लिए ये एक था जोकर किसके लिए कहा है पवन खेड़ा जी ने, बताइए आप मुझे, किसके लिए कहा है?
देखिए मुझे चित्रा जी, ये तो पवन खेड़ा जी बता पाएंगे किसके लिए कहा होगा या कोई और बता पाएगा, लेकिन विषय ये नहीं है।
हाँ।
विषय आज मुद्दा ये नहीं है किसने किसको कहा क्या कहा।
हाँ।
मुद्दा देश को बचाना है, मुद्दा देश के संविधान को बचाना है, मुद्दा बाबा साहब के अंबेडकर के द्वारा दिए गए लोकतंत्र को, भारत के संविधान को बचाना है।
ठीक है। हाँ।
तो मुद्दा बहुत बड़ा है, बहुत सारे नेता हर पार्टी के अंदर है, सब अपनी अपनी बात रखते, राय रखते हैं, लेकिन विषय आज ये नहीं है।
हाँ।
विषय देश के संविधान को बचाना है, जिस संविधान को आज पैरों तले रौंदा जा रहा है, दबाया जा रहा है, और मोदी सरकार उस तानाशाही पे खड़ी हुई है, उस देश को बचाना।
ठीक है। एक और विषय जिसकी चर्चा करते हुए फिर बाकी मेहमानों के पास जाऊंगी। कुलदीप जी, एक और सवाल। देखिए, कांग्रेस पार्टी ये तय कर रही है कि जहां पर नंबर टू वो आई थी या जहां की सीटें उसने जीती थी वहां पर अपने उम्मीदवारों को वो उतारेगी। तो चूंकि आम आदमी पार्टी से ही शुरुआत हुई है, इस वजह से 2019 में आठ सीटें पंजाब में कांग्रेस ने जीती थी और दूसरे नंबर पर वो राजधानी दिल्ली में रही थी भारतीय जनता पार्टी के बाद, और आप लोग तीसरे स्थान पर रहे थे, बाकी पर दो जगहों पर आम आदमी पार्टी नंबर टू सीटों पर रही थी। तो इस फॉर्मूले के हिसाब से पंजाब की तेरह में से आठ सीटें कांग्रेस को चाहिए, राजधानी दिल्ली में सात में से पांच सीटें कांग्रेस पार्टी को चाहिए। तो इस फॉर्मूले पर आम आदमी पार्टी और कांग्रेस पार्टी क्या आगे बढ़ रहे हैं बीजेपी को हराने के लिए, जो लंबी लड़ाई जिसका जिक्र आप कर रहे थे?
चित्रा जी देखिए, जो भी सीट शेयर हो, शेयरिंग होगी, जब हम गठबंधन में जाते हैं, हम गठबंधन में बैठते हैं, वहां बातचीत होती है, चाहे वो पंजाब की बात हो, चाहे दिल्ली की बात हो, चाहे किसी और राज्य की बात हो, जब हम बैठते हैं तो वहां हमारा सबका एक ही मुद्दा है, एक ही उद्देश्य है कि भाजपा को इस देश से हटाना है।
हाँ। हम्म।
तो उसके लिए जो भी जो सीट शेयरिंग होगी, जो भी सीनियर लीडरशिप वहां तय करेगी, जो भी इंडिया गठबंधन की बैठक होगी, उस बैठक में जो भी तय होगा, निश्चित रूप से उस फॉर्मूले को लेकर आम आदमी पार्टी आगे आगे
हम्म। मतलब लग रहा है कि बड़ा दिल दिखाने की तैयारी आम आदमी पार्टी करने जा रही है, क्योंकि बीजेपी को हराना है।
आम आदमी पार्टी आम आदमी पार्टी और सबको मिलकर इंडिया गठबंधन देश को बचाना है। जब आम आदमी पार्टी को बचाना उचित नहीं, देश को बचाना मेन मकसद है और देश के संविधान को बचाना मेन मकसद है।
ठीक है, शहजाद पूनावाला जी सीधे आपके पास आते हुए, उनका ये साफ कहना है कि चूंकि बीजेपी को हराना है, देश को बचाना है, इस वजह से हम आपस में मिलजुल कर सीट शेयरिंग का फॉर्मूला तय कर लेंगे, बीजेपी को इसके लिए परेशान होने की जरूरत नहीं है। शहजाद जी।
सबसे पहले तो सभी दर्शकों को नववर्ष की शुभकामनाएं। दूसरे दिन पर आपके साथ जुड़ने का मौका मिल रहा है चित्रा जी, ये मेरे लिए सौभाग्य की बात है। और देखिए, पुराने वर्ष की बात हो या नए वर्ष की बात हो, हमारी हमारी बात बड़ी क्लियर है।
हम्म।
हमारे पास मोदी की गारंटी, मिशन और विजन है। मोदी की गारंटी के दसवें से तीसरे स्थान पर अर्थव्यवस्था को ले जाना, तेरह करोड़ लोगों को गरीबी से निकालना, साठ करोड़ लोगों तक लाभ पहुंचाना, चाहे उज्ज्वला सिलेंडर हो, पक्के आवास हो, नल से जल हो, चाहे वो अस्सी करोड़ लोगों तक राशन पहुंचाना, दुगने रफ्तार से एयरपोर्ट बनाना, दुगने रफ्तार से हाईवे बनाना, या चाहे वो जिस प्रकार से highest FDI, highest exports, highest foreign exchange reserves, ये सारी चीजें करना, ये हमारा मिशन और विजन है। परंतु एक चीज नोट कीजिए, साल तो नया है, कलेश वही पुराना है। अब बताइए, अभी कोई बोल रहा है एक थी कांग्रेस, कोई बोल रहा है एक था जोकर, कल ये लोग सब मिलकर बोलेंगे एक था इंडी गठबंधन। चित्रा जी, आपके टेलीविजन शो के अलावा कहीं दिखने नहीं वाले ये लोग। मैं आपको बताता हूं क्यों। देखिए, दरअसल मामला यह है कि इनके पास मिशन विशन छोड़िए, इनके पास केवल क्या है, अपना अपना एम्बिशन, अपना अपना करप्शन, अपना अपना कमीशन और इतना भारी कंट्रडिक्शन।
हम्म। हम्म।
मैं पीछे नहीं जा रहा हूं, मैं बस आपको पिछले 20 दिनों के स्टेटमेंट गिनवा रहा हूं। 20 दिनों के, चित्रा जी केवल 30 सेकंड देना।
हम्म।
टीएमसी के कुणाल घोष, कांग्रेस पार्टी दलाल है। टीएमसी के कुणाल घोष, ये लेफ्ट पार्टी की औकात है क्या? एसपी के अखिलेश यादव, कांग्रेस धोखेबाज है।
हम्म।
आम आदमी पार्टी, इन्होंने अभी तो जो कहा है वो तो आपने देख ही लिया, और आम आदमी पार्टी के लिए कहा है, भगवंत मान के लिए सिद्धू ने कहा है he is a nut.
हम्म।
Maharashtra में संजय संवाद, आपने सुना है संजय संवाद? एक बोल रहा है तुम गली मोहल्ले के नेता हो, दूसरे बोल रहे तुम टूटी हुई पार्टी हो।
हम्म।
केरल में कांग्रेस पार्टी कह रही है लेफ्ट पार्टी को कि तुम धोखेबाज हो, कावर्ड हो, साइकोपैथ हो। अच्छा, ये बोल रहे देश बचाना है, गजब देश बचाना है।
हम्म।
तृणमूल कांग्रेस को बोलते हैं कि तुम लोकतंत्र खत्म कर रहे हो, अधीर रंजन चौधरी। पंजाब में खैरा गिरफ्तार होता है तो कांग्रेस उनको बोलते हैं कि तुम लोकतंत्र खत्म कर रहे हो। केरल में वायनाड से हटने को बोलते हैं तो ये लोग विजयन को बोलते हैं तुम लोकतंत्र खत्म कर रहे हो, सुधाकरण को गिरफ्तार कर दिया।
हम्म।
और ये सब मिलकर मुंबई में आकर या दिल्ली में आकर लोकतंत्र बचाने वाले, जिनके ऊपर ये लोकतंत्र खत्म करने का आरोप लगाते हैं। आखिरी बात समाप्त करता हूं, चार मीटिंग हो गई देश के अलग अलग हिस्सों में, चार मीटिंग का पता है निचोड़ क्या है?
हम्म। आ रही हूँ कुलदीप जी।
आओ खाओ फोटो खिंचाओ जाओ। ये तो जेडीयू के सांसद ने भी बताया, ना लोगो तय कर पाए, ना नीति तय कर पाए, ना नेता तय कर पाए।
हम्म।
अच्छा, नेता का नाम सामने आया, मल्लिकार्जुन खड़गे जी का नाम सामने आया, क्योंकि राहुल गांधी में तो विश्वास नहीं है इनको, तो किस प्रकार का रिएक्शन कांग्रेस से ही आ गया, कांग्रेस ने ही खारिज कर दिया।
हम्म। हम्म।
उसके बाद नीतीश जी के एक विधायक, एक छोटे मोटे विधायक ने क्या बोला, ये खड़गे फड़गे कौन है, ये इस प्रकार की शब्दावली एक दूसरे के लिए इस्तेमाल करते हैं और कह रहे हैं हम साथ आ रहे हैं। और देखिए आखिरी बात, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट बात है, चित्रा जी थोड़ा एनालिसिस कीजिए, इस गठबंधन की आवश्यकता कहां पर है? आप देखिए तो मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, कर्नाटक में तो स्टेट वन टू वन fight है, ठीक है, तमिलनाडु में पहले से बना हुआ है, बिहार में पहले से बना हुआ है, झारखंड में पहले से बना हुआ है, चाहिए कहां पर?
हाँ। हम्म।
बंगाल में नहीं हो रहा, यूपी में नहीं हो रहा, आंध्र में नहीं हो रहा, तेलंगाना में नहीं हो रहा, केरल में नहीं हो रहा, दिल्ली में नहीं हो रहा, पंजाब में नहीं हो रहा, गुजरात में नहीं हो रहा, महाराष्ट्र में नहीं हो रहा, असम में नहीं हो रहा।
हम्म। हाँ। आप कह रहे हैं दिल्ली पंजाब में नहीं हो रहा है, कुलदीप जी कह रहे हैं कि वहां पर हमारी पूरी तैयारी है।
तो मुझे दूरबीन दीजिए, मैं ये इंडी गठबंधन को खोजू कहां?
हाँ ठीक है, जल्दी से इसका मैं जवाब ले लेती हूँ, बाकी मेहमानों के पास आऊंगी जल्दी से।
कहां तैयारी?
कुलदीप कुमार जी।
चित्रा जी देखिए, शहजाद जी इतने बौखलाए हुए हैं, इतने परेशान हैं, इनको अपनी चिंता नहीं है।
हम्म।
अरे आप बीजे गठबंधन चिंता करिए, आप नेशनल दंगा अलायंस जो आपका है उसकी चिंता करिए, इंडिया की चिंता छोड़ दीजिए।
अरे
इंडिया की चिंता करने के लिए उनके पास लीडर है और ऐसे लीडर हैं, यहाँ पर वन मैन शो नहीं है कि केवल मोदी जी को आगे चेहरा चमका के वन मैन शो है, हार जाओ तो नड्डा जी को लिया और जीत जाओ तो मोदी जी को लिया, ये वाला सीन नहीं है। यहाँ तो हर दल का अपना अपना प्रतिनिधित्व है, लोग उन्हें पसंद करते हैं, उनके पास मॉडल है, गवर्नर्स है, शिक्षा, स्वास्थ्य, देश को बेरोजगारी महंगाई से निकलने का विजन है उनके पास, देश को बचाने का विजन है, और तुम्हारे पास केवल उद्योगपतियों को बड़ा करने का विजन है, तो देश जानता है। दूसरी बात, उन्होंने कहा गारंटी, अरे गारंटी तो अरविंद केजरीवाल जी देते थे और उस गारंटी को पूरा करते थे। आज मोदी जी ने गारंटी वर्ड भी चुरा लिया, लेकिन गारंटी वर्ड तो चुरा सकते हो, अरविंद केजरीवाल जी से काम नहीं कर सकते हो। उन्होंने जो कहा है वो किया है।
हम्म।
शिक्षा की बात हो, स्वास्थ्य की बात हो, मैं उसकी ज्योति दाता कराने की बात हो, जो जो कहा उस पर काम करने का काम किया। तो शहजाद जी बौखलाइए मत, हम अपना गठबंधन, हम अपनी सीट शयरिंग सब कुछ कर लेंगे, चुनाव भी लड़ेंगे। 2024 में मैं ये दावे से कह रहा हूं कि नया साल शुरू हो चुका है और नए साल में नई सरकार इस देश के अंदर 2024 में बनने जा रही है।
ठीक है,
चित्रा जी।
मात्र दस सेकंड,
ठीक है, मैं मैं शहजाद जी आपके पास आ रही हूँ, एक बड़ी खबर आ रही है अयोध्या से, उसको लेकर मैं फौरन आ रही हूँ, उसके बाद आप जवाब दीजिएगा।
मात्र दस।
बाकी मेहमान भी हमारे साथ खड़े हुए हैं। आपको बता दें अयोध्या को लेकर भारतीय जनता पार्टी की ओर से बड़ी तैयारी की जा रही है और इस वक्त की बड़ी खबर यह है, चौदह जनवरी से अयोध्या में भारतीय जनता पार्टी बड़ा अभियान चलाने जा रही है। चौदह जनवरी से बाईस जनवरी तक स्वच्छता अभियान चलाएगी। बाईस जनवरी को दिवाली जैसा माहौल बनाने के लिए कार्यकर्ताओं को कह दिया गया है। बाईस जनवरी को सभी लोगों को राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम को दिखाने के लिए कहा गया है। बीजेपी अध्यक्ष ने कहा है कि सभी को अच्छे से दर्शन करवाना, इस तरह की बातें निकलकर सामने आ रही है। फिलहाल चौदह जनवरी से अयोध्या में बीजेपी का यह बड़ा अभियान है। तो कुल मिलाकर राम मंदिर को लेकर, हिंदुत्व को लेकर 2024 के इलेक्शन में एक बार फिर से बहुत जोर शोर से भारतीय जनता पार्टी जाना चाहती है। विशेष स्वच्छता अभियान चलाएगी बीजेपी, ये बड़ी जानकारी निकलकर सामने आ रही है, क्योंकि अयोध्या को लेकर लगातार बैठकों का दौर भी जारी है और माहौल बनाने की कोशिश भी है, जिसको लेकर लगातार विपक्ष भारतीय जनता पार्टी पर राम के नाम की राजनीति करने का आरोप लगा रहा है। ये तो एक बात हो गई। लौट और आपको बताते चले कि अब लौट कर आ जाते हैं एक बार फिर से। अब जो बड़ी बैठक होने वाली है आगामी दिनों में इंडिया अलायंस की, ताकि सीटों का बंटवारा यहां पर बराबरी पर हो जाए, और उसको लेकर एक आंकड़ा मेरे पास है। सीधे तहसीन पूनावाला जी आपके पास आते हुए, 2019 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी और कांग्रेस की अगर वोट शेयर की हम बात करें तो 2019 में बीजेपी ने 50 फीसदी या उससे ज्यादा के वोट शेयर के साथ 224 सीटों पर जीत हासिल की थी। 224 सीटें 50 फीसदी या उससे ज्यादा। कांग्रेस पार्टी की अगर मैं बात करूं तो सिर्फ 18 सांसद ऐसे रहे जिनको 50 फीसदी से ज्यादा वोट हासिल हुए। कांग्रेस के बावन विजेताओं में से 34 को 50 फीसदी से कम वोट मिले, यानी कि यहां पर आप कोशिशें जरूर कर सकते हो, लेकिन 224 50 फीसदी से ज्यादा आप कितनी भी कोशिशें कर लें, अगर आप जहां जहां अपने अलायंस के साथ उतरना भी चाहते हो तो जब तक कोई तगड़ी रणनीति नहीं बनाई जाएगी, आप कैसे हराओगे 224 सीटों पर बीजेपी को?
चित्रा जी नमस्कार। अव्वल तो नववर्ष की आपको, सभी फेलो पैनलिस्ट को और aaj tak के सभी दर्शकों को ढेर सारी शुभकामनाएं। आपके शो में दोबारा से शिरकत करता हूँ, कर रहा हूँ, तो उसके लिए मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। और आपने बिल्कुल सही कहा, 224 सीट, करीबन 300 सीटों के अंदर एनडीए जो उस वक्त यूपीए अलायंस था उसने अच्छा प्रदर्शन नहीं किया था।
हम्म।
और इसमें खास करके जो कांग्रेस था 160 सीटों में भाजपा के खिलाफ उसका प्रदर्शन अच्छा नहीं था। इस बात को मैं पूरी तरह से इसको अग्री करता हूँ, क्योंकि शो पर गलत बोलने का क्या मतलब।
हम्म। जी।
और मैं नहीं चाह और मैं नहीं आ, सोचता हूँ कि इंडिया अलायंस का मकसद है भाजपा को समाप्त करना। इंडिया अलायंस का मकसद होना चाहिए पॉजिटिव राजनीति, देश को आगे बढ़ाना, देश के सामने एक विजन रखना। तो अगर इंडिया अलायंस जीतना चाहती है और ये जीत सकती है आज भी 2024 में, हालांकि सभी प्रेडिक्शंस ये है कि भाजपा लेड एनडीए जीत रही है, आज भी इंडिया अलायंस ये चुनाव जीत सकती है अगर वो कुछ मूल चीजें बराबर करे।
हम्म।
बीजेपी किस चीज पर अपने आप को मार्केट करती है? गुड गवर्नेंस। ये इसी बात की बात शहजाद ने की। गुड गवर्नेंस क्या है? इस वक्त आपके सभी दर्शक जानते हैं, सारे हाईवे जैम्ड है।
हम्म।
आपने एक नया कानून पास किया, सभी विपक्ष के नेताओं को बाहर निकालते, लोगों को आपने उनकी उनके ओपिनियन नहीं लिया, सभी हाईवे जैम्ड है, पेट्रोल पेट्रोल की शॉर्टेज हो चुकी है देश के अंदर, या पेट्रोल आ नहीं रहा है क्योंकि ट्रकर स्ट्राइक के ऊपर है, और ये अगर स्ट्राइक जल्दी रिजॉल्व नहीं हुआ दूध की और ग्रेन्स की शॉर्टेज आएगी।
हम्म।
आपने जिस तरह के कानून पास किए, स्वच्छ भारत की आपने अभी जिक्र की, मैं बहुत सम्मान करता हूं भाजपा का, क्या स्वच्छ भारत में बृजभूषण सिंह नहीं आते, उनको बाहर नहीं निकालना चाहिए, पार्लियामेंट को स्वच्छ नहीं करना चाहिए, या बिधूड़ी जी को। बहुत सारे मुद्दे जिनको भाजपा, जिन पर भाजपा को घेर सकते हैं, उन मुद्दों पर फोकस करना चाहिए, ना कि गलत मुद्दों पर। जहां तक दूसरा सवाल है कि गठबंधन कैसा बनेगा, इसका फॉर्मूला मैंने पहले भी आपके शो पे कहा था, आज भी इसमें नाइन्टी परसेंट सॉल्व है, कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म। हम्म।
देखिए, कुछ सूब, कुछ सूबों में जैसे शहजाद नहीं बताया, डायरेक्ट फाइट है कांग्रेस वर्सेस बीजेपी, वहां पर गठबंधन की जरूरत नहीं है।
हम्म।
पंजाब और केरल में गठबंधन करने की जरूरत नहीं, क्योंकि अगर वहां पर गठबंधन के वहां पे बीजेपी का कोई, वहां पे कोई उसका कोई लोकस नहीं है।
हम्म।
चाहे आम आदमी पार्टी जीते या कांग्रेस जीते, लेफ्ट जीते या कांग्रेस जीते, भाजपा नहीं जीतेगी, वो भाजपा के खिलाफ होगी, तो वहां पर दिक्कत नहीं है।
हम्म।
दिक्कत कुछ स्टेटों में मैं उसको मानता हूं, जैसे दिल्ली वगैरह, इसलिए मैं कह रहा हूं नाइन्टी परसेंट सॉल्व्ड है। अब तीसरी बात पे जो बार बार शहजाद कह रहे थे, तमिलनाडु, तमिलनाडु महाराष्ट्र, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है गठबंधन की।
आ रही हूँ शहजाद जी, हाँ। हम्म।
डीएमके और एआईडीएमके दोनों चाहते कांग्रेस के साथ जाओ, डीएमके के साथ ही जाएगी, नहीं कांग्रेस जो इंडिया अलायंस का है।
ठीक है।
और, और यस, कुछ स्टेटमेंट्स है जिन पर जितने भी इंडिया अलायंस के नेता है, मैं जेन्युइनली ये सलाह दे रहा हूं, अपना मुंह बंद रखे, कैमरा देखकर एक्साइटेड ना हो।
हाँ।
लेकिन, लेकिन यही बात ये कभी भाजपा पे नहीं हो लागू होती है।
हम्म।
मैं उदाहरण के तौर पे देता हूं, माननीय गृह मंत्री अमित शाह जी ने क्या कहा कॉनराड संगमा के बारे में? इस देश के इतिहास में 1947 से लेकर सबसे भ्रष्ट चीफ मिनिस्टर है, उसके साथ भाजपा गठबंधन में। तो चिराग पासवान के सारा फर्नीचर उन्होंने घर के बाहर फेंक दिया, उनके साथ गठबंधन में। तो देखिए, भाजपा एक नंबर की हिपोक्रिटिकल पार्टी है, भाजपा फोकस नहीं होना चाहिए, फोकस अपना एजेंडा में।
ठीक है, मैं जवाब ले लेती हूँ। हाँ।
एक लास्ट लाइन फिर मैं समाप्त करूंगा।
हाँ।
कॉमन मिनिमम प्रोग्राम मत कीजिए, देश को विजन डॉक्यूमेंट दीजिए, विजन डॉक्यूमेंट देके भाजपा को हराना आसान है।
ठीक है, आप घनश्याम तिवारी जी भी हमारे साथ हैं, मैं फौरन आपके पास आ रही हूँ। शहजाद इस बाबत जवाब देना चाह रहे हैं। शहजाद पूनावाला जी।
अ, पहले तो देखिए, तहसीन पूनावाला को इंडी अलायंस का मेंटोर घोषित कर देना चाहिए।
इंडिया।
संयोजक वंयोजक बने ना बने, पीएम फेस बने ना बने, अच्छे स्पिरिट में कह रहा हूं, रोने मत शुरू कर देना। तहसीन पूनावाला को ऑफिशियली घोषित कर देना चाहिए कि he is coach and mental coach of India alliance. अच्छा देखिए, इन्होंने गुड गवर्नेंस की बात की। तहसीन पूनावाला के साथ एक बार मुझे जरा विंडो पे लीजिए। ये इनके मित्र है दिनेश गुंडूराव, ये दिल्ली आए थे और दिल्ली आकर बोलते हैं कि ये हेल्थ मॉडल तो बड़ा बेकार है, ये आम आदमी पार्टी का तो कौन सा गवर्नेंस मॉडल है जरा बताना हमको। और ये आम आदमी पार्टी वाले जो है पंजाब में बोले थे कांग्रेस ने ग-, द-, द-, पूरी जो है खटिया खड़ी कर दी थी पंजाब की, अब हम आए हैं तो हम इसको ठीक करेंगे, तो ये कौन सा गवर्नेंस मॉडल है बताइए जरा हमें।
हम्म।
और 18 वर्ष बाद हमारे गवर्नेंस मॉडल को लोगों ने स्वीकारा है मध्य प्रदेश में, और आपके राजस्थान और छत्तीसगढ़ मॉडल को बाहर कर दिया है मान्यवर। उसके बाद भी आप कह रहे हैं गुड गवर्नेंस ऑफर करती है बीजेपी, हम लोग के पास है गुड गवर्नेंस, बीजेपी के पास नहीं है। अच्छा दूसरी बात मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि ये देखिए, इनके पास केवल एक ही मुद्दे पर यूनिनैनिमिटी है कि किस प्रकार से सनातन हिंदू का अपमान करना है। देखिए सब में कॉमन क्या है, 370 पर कॉमन स्टैंड नहीं है। तहसीन का स्टैंड मतलब कांग्रेस का स्टैंड, आम आदमी पार्टी का, समाजवादी पार्टी का स्टैंड अलग अलग है, पर सनातन पर जब बात आती है तो आम आदमी पार्टी के गौतम साहब हो, समाजवादी पार्टी के जो उनके स्वामी प्रसाद मौर्य है हो, या कांग्रेस पार्टी में तो सिद्धरमैया से लेकर कांग्रेस पार्टी के तमाम नेताओं, हिंदुओं का अपमान करने पर, तो ये इंडिया अलायंस का केवल एक ही मिशन है कि हिंदुओं को कैसे गाली देना।
हम्म। हम्म।
राम मंदिर पर भी देखिए ना, रामचरितमानस पर देखिए किस प्रकार की टिप्पणी आरजेडी समाजवादी पार्टी ने की, किस प्रकार का पोस्टर राम मंदिर पर लगा दिया है। तो इनमें केवल एक ही बात पर यूनानिमिटी है कि हिंदू को दो गाली ताकि मिले वोट बैंक की ताली। और आखिरी टिप्पणी, तहसीन पूनावाला किस बात का गर्व मना रहे हैं आप?
ठीक है। हाँ।
कांग्रेस पार्टी पिछले दो चुनाव से 420 440 सीट लड़ रही है, आज वो दो सौ, 290 सीट पर आ गई। ये तो कांग्रेस घटाओ है, मोदी हटाओ तो छोड़ दीजिए, ये कांग्रेस घटाओ का अलायंस है।